Hello friends, welcome on my channel. Onewordsubstitution का ये दूसरा क्लास है और हमारा टारगेट है 2000 onewordsubstitution का। तो बिना देर किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहला वर्ड देखते हैं हम, स्पीच मेड विदाउट प्रिपरेशन। ऐसा स्पीच जो बिना प्रिपरेशन के दिया जाए उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने एक्सटेम्पोर, एनल्स, फ्लूक और एडहॉक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option A, extempore. Extempore जो होता है वो ऐसा स्पीच होता है जो बिना प्रिपरेशन का दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं हम, वन हु हेट्स वोमेन। ऐसा जो वोमेन से हेट करता है, नारी से नफरत करता है, तो उसको क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने मिसोगैमिस्ट, फिलोगाइनिस्ट, फिलोगेमिस्ट और मिसोगाइनिस्ट। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option D, misogynist. Misogynist जो है ऐसा पर्सन होता है जो नारी से नफरत करता है। और मिसोगाइनिस्ट में जो है मिसो का मतलब होता है हेट और गाइनिस्ट का मतलब क्या होता है? वुमेन। तो जो हेट करता है वुमेन को उसे मिसोगाइनिस्ट कहते हैं। मिसो जहां भी लगा हो it means कि वो उससे नफरत करता है, ये ध्यान रखिएगा आप। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं हम, having more than one meaning. कोई भी वर्ड का एक से ज्यादा मीनिंग होना उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने नैव, विंडिक्टिव, एम्बिग्यूअस और विरुलेंट। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option C, ambiguous. Ambiguous जो है वो क्या होता है, एक से ज्यादा मीनिंग किसी भी चीज का अगर है तो उसे एम्बिग्यूअस कहते हैं। और इसे हिंदी में क्या कहा जाता है? अस्पष्ट, जिसका मीनिंग जो है वो स्पष्ट नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं हम, custom of having more than one husband at the same time. ऐसा कस्टम जिसमें एक समय में एक से ज्यादा हस्बैंड होना उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने पॉलीगैमी, मोनोगैमी, पॉलीएंड्री और फिलोगाइनिस्ट। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option C, polyandry. Polyandry जो है वो ऐसे कस्टम को कहते हैं जहां पे एक समय में एक से ज्यादा हस्बैंड होते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं हम, गवर्नमेंट बाय ए किंग और ए क्वीन। ऐसा गवर्नमेंट जो एक किंग या क्वीन जो है वो चलाता है, तो वैसे गवर्नमेंट को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने थियोक्रेसी, मोनार्की, डेमोक्रेसी और रिपब्लिक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option B, monarchy. ऐसा गवर्नमेंट जो किंग या क्वीन जो चलाता है उसे मोनार्की कहते हैं और हिंदी में इसे क्या कहा जाता है? राजतंत्र। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं हम, वन हु नोज एवरीथिंग। ऐसा पर्सन जो सभी चीजों के बारे में जानता है उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने ओमनी प्रेजेंट, ओमनीसिएंट, ओमनीपोटेंट और जेनोसाइड। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option B, omniscient. Omniscient जो है ऐसे पर्सन को कहते हैं जो सभी चीजों के बारे में जानता है और इसका हिंदी क्या होता है? सर्वज्ञानी।
मतलब कि सभी चीजों का उसे ज्ञान है, तो उसे ऑमनिशिएंट कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं हम, not allowing the light to pass through, ऐसा चीज जो लाइट को अलाउ नहीं करता है पास करने के लिए उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने ओपेक, ट्रांसपेरेंट, इनविजिबल या इनविंसिबल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए ओपेक। ऐसा चीज जो लाइट को पास नहीं करने देता है उसे हम ओपेक कहते हैं और हिंदी में इसे क्या कहा जाता है? अपारदर्शी। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं हम, work for which no salary is paid, ऐसा काम जिसके लिए कोई भी सैलरी पे नहीं किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने ब्रोकेड, प्ले कार्ड, ऑनरी और सिनेरियो। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option C honorary. Honorary जो है वो ऐसे वर्क को कहते हैं जिसके लिए कोई सैलरी पे नहीं किया जाता है, ठीक। और हिंदी में ऑनरी को क्या कहते हैं? अवैतनिक, मतलब बिना वेतन का। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं हम, स्टडी ऑफ पॉपुलेशन। पॉपुलेशन की स्टडी को मतलब जनसंख्या की स्टडी को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन है आपके सामने इकोलॉजी, डेमोग्राफी, एस्ट्रोनॉमी और जीनियोलॉजी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option B demography. Study of population, जनसंख्या की स्टडी को डेमोग्राफी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं हम, constant effort to achieve something, मतलब कि किसी भी चीज को पाने के लिए लगातार कोशिश करना उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने एसिड्यूअस, परसिवरेंस, मेटिक्यूलस और एपिलिका। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option B perseverance. Perseverance जो होता है वो किसी चीज को पाने के लिए जो लगातार कोशिश होती है उसे परसीवरेंस कहते हैं और हिंदी में इसे क्या कहा जाता है? दृढ़ता। तो होप आपको ये टेन वर्ड्स जो हैं वो क्लियर हो गए होंगे। आप इसे एक से दो बार देखिए और बार-बार इसे रिवाइज कीजिए और अपने डे टू डे लाइफ में इसे यूज करने की कोशिश कीजिए, तो आपको जो है ये परमानेंट याद हो जाएगा ये वर्ड्स। और अगर आपको ये सीरीज अच्छा लग रहा है तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.